Guys, welcome to my channel SMTarotcardreading। और इस समय पर क्या करंट एनर्जीज है डियर गाइस, आपके पर्सन की tarot card में देखेंगे। सो, चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए। सो जनरल रीडिंग है एंड टाइमलेस रीडिंग है। तो जनरल रीडिंग है, आप सभी लोग देख सकते हैं, कोई भी इशू नहीं है। टाइमलेस रीडिंग है तो टाइम बाउंडेशन नहीं है। आपको मेरी tarot card reading जब भी, भी मिलेगी, जिस समय भी मिलेगी, आप मेरी tarot card reading को देख सकते हैं। तो आपके पर्सन की एनर्जी आपको लेकर क्या चल रही है, उनके दिल में, उनके दिमाग में आपको लेकर क्या फीलिंग्स हैं, वो आपको लेकर क्या सोचते रहते हैं, क्या चलता रहता है उनके माइंड में आपको लेकर, इस चीज़ को ही देखेंगे। तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए, ताकि जब भी मैं रीडिंग करूं, दिन में दो से तीन चार बार जब भी मैं रीडिंग करूं, मैं रीडिंग डालूं, चैनल पर अपलोड करूं, मेरी tarot card reading तुरंत आपके पास पहुंच जाए। तो बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा एंड सब्सक्राइब। तो चलिए अभी देख लेते हैं आपके पर्सन की करंट एनर्जी आपको लेकर क्या है, क्या है उनके दिल में और क्या है उनके दिमाग में आपको लेकर। कार्ड सफल कर रही हूँ मैं, आई थिंक एनर्जीज आ रही हैं इसमें। ओके, आपके पर्सन वापस लौट कर आ रहे हैं आपके लाइफ में, मन नहीं लग रहा है उनका। सेवन ऑफ सोर्ड्स में है आपके पर्सन। इनके ऊपर इनकी जो एनर्जीज आ रही है, इनकी एनर्जीज यहाँ पर यही कह रही है कि जब से ये आपसे दूरियां बनाई हैं, जब से ये आपसे नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन हुआ है, जब से ये आपसे दूर गए हैं, ब्लॉक किया है या फिर मूव ऑन किया है, ठीक है, इस कंडीशन में है ये कि इनका मन आपके बिना बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। पूरी तरीके से ये पर्सन का दिल और इनका दिमाग आपकी तरफ लगा हुआ है। बार बार जब एक इंसान बार बार उस इंसान के बारे में सोच रहा है जिसको वो पहले से ब्लॉक कर चुका है, उससे बात नहीं कर रहा है, ठीक है, उसके साथ कोई रिश्ता नहीं रखना चाहते हैं, लाइक फिर भी बार बार फोकस उसी इंसान के ऊपर कर रहे हैं। ये क्यों कर रहे हैं? पीछे से एक्स्ट्रा आवाज़ें आ रही होंगी, थोड़ा सा फोकस नहीं कीजिएगा। <clears throat> बिल्डिंग का काम चल रहा है तो इसलिए आवाज़ें आ रही होंगी। ओके, तो यहाँ पर जैसे मैं देख रही हूँ सेवन ऑफ सोर्ड्स का जो कार्ड है वो यहाँ पर क्या कह रहा है कि आपके पर्सन आपको भूल नहीं पा रहे हैं, ठीक है। इनका जो मन है वो आप में ही लगा हुआ है, फीलिंग्स जो है वो आप ही के बारे में अपने दिल में से और अपने दिमाग से आपको निकाल नहीं पा रहे हैं। रीज़न बहुत ज़्यादा यहाँ पर मोहब्बत है, बहुत ज़्यादा प्यार है जो इन्हें आपसे है, और इस मोहब्बत और इस प्यार के बिना वो नहीं रह पा रहे हैं। नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में भी बार बार उनका फोकस, ड्रीम आना, आपके बारे में अत्यधिक सोचना, ओवर थिंकिंग करना, तो ये चीज़ें हो रही हैं इनकी, इसीलिए फर्स्ट कार्ड ही सेवन ऑफ सोर्ड्स का आया है। और कार्ड्स को देखेंगे और कार्ड्स के एनर्जीज़ को लेंगे। Five of wands, five of wands यहाँ क्या कह रहा है? फाइव ऑफ वैंड्स यहाँ पर दो तीन की चीज़ें को बता रहे हैं। या तो आपके साथ इनका झगड़ा, कुछ आर्ग्यूमेंट्स हुआ है, इसकी वजह से भी ये दूरियां बना ली हैं इन्होंने, मूव ऑन कर लिया है, या फिर आ, ब्लॉक वगैरह, या फिर बात नहीं कर रहे। फाइव ऑफ वैंड्स यहाँ पर ये भी कह रहा है कि किसी का झगड़ा इतना ज़्यादा इनकी लाइफ में बढ़ गया था, कोई किसी की इन्वॉल्वमेंट इतनी ज़्यादा इनकी लाइफ में बढ़ गई थी, इतना ज़्यादा ये किसी आ, की वजह से परेशान हो रहे थे, कोई थर्ड पर्सन है जो उनसे झगड़ भी रहा है, लड़ भी रहा है कि तुम बात मत करो, रिलेशनशिप नहीं रखो, लाइक डाउट्स कर रहा है इनके ऊपर, शक कर रहा है इनके ऊपर, है ना, जिसकी वजह से भी ये मतलब चुप होकर बैठ गए हैं साइलेंस में। लेकिन शांत होने के बाद भी ना मन तो लग नहीं रहा है, क्योंकि याद आपकी इसलिए आ रही है क्योंकि इनकी फीलिंग्स बहुत ट्रू हैं आपके लिए। फाइव ऑफ वैंड्स यहाँ पर ये कह रहा है कि भाई मन जो रिलेशनशिप है इसको ये तोड़ेंगे नहीं, <clears throat> अंदर ही अंदर खुद से भी फाइट कर रहे हैं। क्या हो रहा है ना कि जब किसी से बात करने का बहुत ज़्यादा मन होता है लेकिन उससे बात नहीं कर पाते हैं तो क्या होता है, अंदर अंदर फाइट करते हो ना कि वो बात नहीं कर पा रहे हैं, बात नहीं हो पा रही है। तो यहाँ पर जो पर्सन है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में है। कंट्रोलिंग एनर्जीज़ यहाँ पर साफ है और कंट्रोलिंग एनर्जीज़ की वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम जो हैं वो ये फेस कर रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ दिख रही है। सेवन ऑफ कप्स यहाँ पर ये भी कह रहे हैं, सेवन ऑफ कप्स का कार्ड, कि कहीं ना कहीं आ, इस समय पर आपके जो पर्सन है आ, आपके आ, आपको लेकर कुछ बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग में भी है। इनके लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स हैं, ये दिखाई दे रही हैं प्रॉब्लम। टू ऑफ सोर्ड्स यहाँ पर लगातार इसी बात को बार बार बोल रहे हैं, बार बार टू ऑफ सोर्ड्स का कार्ड आ रहा है, बार बार एक ही कार्ड की एनर्जीज आ रही है कि पर्सन जो है वो आपके साथ अब दोबारा से अपनी और आपकी न्यू बिगनिंग चाहते हैं। तो ऐसा पर्सन भी हो सकता है जो आपके साथ ज़िंदगी में था, बहुत खुश था आप और उनका रिलेशनशिप बहुत ही प्योर था, बट ये मूव ऑन कर गए थे, अब रिटर्न हो रहे हैं वापस से। उनके साथ एक new beginning, new fresh beginning आपके स्टार्ट हो सकती है। सेम वर्क प्लेस पर हो सकता है कि आप लोग मिले हो, ये चीज़ यहाँ दिख रही है कि सेम वर्क प्लेस पर आप मिले हो, आपका मिलन हुआ हो। लॉन्ग डिस्टेंस कनेक्शन हो सकता है, एज डिफरेंस यहाँ दिख रहा है, ठीक है। तो ये एनर्जीज यहाँ दिख रही है। दूसरा मेष राशि, कुंभ राशि, कन्या, तुला, टॉरस, जेमिनी, लिब्रा, है ना, एंड कैंसर भी है एंड लियो भी है। तो ये राशियाँ यहाँ पर है। ज़िद्दी बहुत हो रहे हैं आपके पर्सन, ज़िद्द आ गई है उनको कि अब वो आपके साथ रिश्ते को जोड़ेंगे। देखो एक चीज़ है कि आपके रिश्ते में थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है, ये चीज़ मुझे दिख रही है। सबके साथ ये चीज़ रेजोनेट नहीं करेगी, प्लीज़ जितना रेजोनेट करे सिर्फ उतना ही रखिएगा, रेजोनेट नहीं करे आप उसको छोड़ सकते हो।
लेकिन एक बात है कि जो थर्ड पर्सन की वजह से इन्होंने अपने रिश्ते को ख़राब कर लिया है आपके साथ, आपसे बात नहीं कर रहे हैं, मूव ऑन कर लिया है, कांटेक्ट नहीं कर रहे हैं, तो वो पर्सन के साथ भी ना अब बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स बढ़ चुकी हैं इनकी। डे बाय डे उस पर्सन के साथ भी इनका रिश्ता ख़राब हो रहा है। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि अत्यधिक कंट्रोल करने की वजह से, उसकी सारी बातों को मानने की वजह से उस थर्ड पर्सन की, चाहे वो परिवार का हो, चाहे फैमिली का हो, चाहे फ्रेंड्स हो, कोई और व्यक्ति हो, लेकिन इन्होंने उसकी बातों को मान मान कर अपना और आपका रिलेशनशिप ख़राब कर लिया। आपके प्रति इनकी जो जिम्मेदारियां थी उनको भी भूल के इन्होंने उनका ही साथ दिया थर्ड पर्सन का हमेशा से। अब ये कुछ ऐसी चीज़ें इनके सामने आ रही हैं थर्ड पार्टी से रिलेटेड, जिसमें इन्हें समझ आ रहा है। खुद से कहते हैं ना कि कभी-कभी जब खुद से समझ आती है ना, वही असली समझ होती है। किसी को समझाते रहो समझाते रहो, उसे लगता है कि शायद ये पता नहीं सही समझा रहे हैं या नहीं, लाइक होता है ना ऐसा समटाइम्स। बट जब खुद से जब इंसान बरतता है ना, खुद से देखता है, लाइक तब ज़्यादा अच्छे से फील करता है। अभी आपके पर्सन की एनर्जीज यहाँ पर थर्ड पार्टी के लिए आ रही है कि ये जो भी पर्सन है इनके कांटेक्ट में है, इनको लग रहा है कि वो इंसान ज़्यादा झूठ झूठ बोल रहा है, ठीक है, चाहे वो फैमिली मेम्बर ही क्यों ना हो, कोई बाहरी व्यक्ति क्यों ना हो, उन्हें लग रहा है कि ये मिसगाइड कर रहा है मुझे, ये थर्ड पर्सन मिसगाइड करता है, ये थर्ड पर्सन मेरा ख्याल नहीं रखता है, ये मुझसे झूठ बोलता है, ये मुझसे झूठे वादे करता है, इसकी वजह से ही मैंने अपना रिलेशनशिप खराब कर लिया। इन्हें कहीं ना कहीं इन्होंने विश्वास किया उस थर्ड पार्टी के ऊपर और उस विश्वास में इन्होंने आपके प्यार को खो दिया, आपके प्रति जो जिम्मेदारियां थी उनको भी छोड़ दिया। इन्होंने इन गुस्सा बहुत करने लगे थे आपके पर्सन। अभी भी मैं यहाँ पर देख रही हूँ नाराज़गी, स्ट्रेस, ओवर थिंकिंग है ना, और रूडली बोलना, ये सारी चीज़ें उनकी दिख रही हैं। अभी भी मुझे यहाँ पर कुछ चीज़ें ऐसी भी दिख रही हैं जिसमें उन्हें गिल्ट भी हो रहा है कि हाँ वो गिल्ट। लेकिन आप यहाँ पर इसमें एनर्जीज़ को देखो, इस कप के एनर्जीज़ को, जिस थर्ड पार्टी को उन्होंने ये सोचा था कि ये पर्सन सही बोल रहा है, ठीक है, चाहे वो, मैंने बोला ना आपको कि चाहे वो कोई भी क्यों ना हो, उनका कितना भी क्लोज क्यों ना हो, लेकिन इन्होंने उस पर विश्वास किया था। और आज इन्हें जब धोखा खाया है उस थर्ड पर्सन ने, जब बहुत सारी चीज़ें उसकी समझ आई हैं और जब ये खुद अकेले रह गए ना, खुद अकेले रह गए, खुद खुद की लाइफ स्ट्रक हो गई, खुद की चीज़ें डिस्टर्ब हो गई, अब दिन रात इनको ये पछतावा हो रहा है कि इन्होंने तो अपना सभी कुछ ख़राब कर लिया, सभी चीज़ें डिस्टर्ब कर ली। इन उस थर्ड पर्सन के कहने से इन्होंने आपसे भी झगड़े किए, आर्ग्यूमेंट्स किए, आपसे रिश्ता ख़त्म कर दिया, बहुत सारी चीज़ें की हैं। अभी आपके पर्सन का गुस्सा बढ़ रहा है, थर्ड पर्सन के साथ झगड़े हो रहे हैं, आर्ग्यूमेंट्स भी हो रही हैं। कल रात की भी एनर्जीज आ रही है, थर्ड पर्सन और आपके पर्सन के बीच में फाइटिंग हुई है, झगड़े हुए हैं, आर्ग्यूमेंट्स हुई हैं, ब्लॉकेजेस बढ़े हैं। एनर्जीज में कहीं ना कहीं अगर आपके पर्सन आपके साथ हैं, इफ़ एनी कंडीशन आपके साथ हैं, और आप एक घर में रह रहे हो तो आप उनको चेक, आप उनको देख सकते हो कि उनका मूड जो है ना वो कल से और भी गुस्से में है। कल से वो अगर उनसे बात हुई है आपकी तो कल से और भी गुस्से में है और भी ज़्यादा वैसे हो रहे हैं, या फिर आपके साथ बहुत ज़्यादा रोक कर बात करेंगे। और अगर नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हो, पता नहीं कब से बात ही नहीं की है, तो भी आपके उनकी जो एनर्जीज आ रही है वो यहाँ पर यही आ रही है, कल बहुत मिस कर रहे थे और कहीं ना कहीं यही सोच रहे थे कि आप, क्योंकि यहाँ पर फर्स्ट कार्ड क्या बता रहा है, फर्स्ट कार्ड यहाँ पर यही बता रहा है कि आपके पर्सन आपको आपके लिए तरस रहे हैं। खुद से जो गलतियाँ उन्होंने की हैं ना, उन गलतियों पर भी मतलब बहुत पछतावा हो रहा है कि मैं मैंने ये क्या किया, अपने रिश्ते को मैंने ख़राब कर लिया। ठीक है, तो फाइटिंग एनर्जीज आ रही है, झगड़े हो सकते हैं कि हो गए हों कल, आर्ग्यूमेंट्स तो पक्का हुए हैं बहुत ही ज़्यादा, थर्ड पर्सन काफ़ी हावी रहा है, लेकिन थर्ड पार्टी का जो कंट्रोलिंग एनर्जीज थी वो कहीं ना कहीं लो होती जा रही है, क्योंकि आपके पर्सन को भी ना अब ज़िद आ गई। मुझे इतने वेंट्स दिख रहे हैं, इतने वेंट्स दिख रहे हैं, एक ज़िद और स्ट्रॉन्ग एनर्जीज को यहाँ पर रिप्रेजेंट करते हैं वेंट्स, निकलना चाहते हैं ये थर्ड पर्सन से, थर्ड पर्सन की कंट्रोलिंग एनर्जीज से ये खुद भी परेशान होते हुए दिख रहे हैं। ओके, तो ये यहाँ पर tarot card में एनर्जीज आ रही है। अभी लास्ट में प्रेयर करूँगी मैं, यूनिवर्स से प्रार्थना करूँगी, मैं दिल से प्रार्थना करूँगी कि जो भी मेरे सब्सक्राइब करते हैं, जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, लाइक शेयर कमेंट्स, क्योंकि नाम नहीं पता होता है ना डियर गाइस, तो इसलिए ऐसे बोलती हूँ मैं, तो भाई उनका रीयूनियन हो जाए, ईश्वर से बहुत दिल से प्रार्थना है मेरी। तो अभी देखते हैं फुल एंड फाइनल डिसीजन क्या रहा इनका। नीचे अपने आप ही कार्ड आ रहे हैं। देखो एक चीज़ तो है कि इन पर्सन को सबक अच्छा मिला है, मतलब कहीं ना कहीं जो उन्होंने आपके साथ आपके प्यार को नहीं अगर समझा है, अगर उन्होंने आपकी कदर नहीं की है ना, ऐसा लगा है आपको कि हाँ इस इंसान ने मेरी कदर नहीं की, बाकी सबकी कदर की है, सबकी सुनी है, मुझे नहीं सुनी है, तो कहीं ना कहीं इन्हें इस चीज़ की, इस चीज़ को इन्होंने महसूस भी किया है। ठीक है, इन्होंने वो खुद से महसूस किया है। जब जो चीज़ें आपने इन्हें समझाई थी ना, बहुत प्यार से समझाया था आपने, रिक्वेस्ट करके कि रिलेशनशिप को अपने समझो, अपने प्यार को, अपनी मोहब्बत को समझो, वो इंसान ऐसा नहीं है लाइक तुम जैसा समझ रहे हो। बहुत सारी बातें की थी, नहीं समझ, आज खुद महसूस की है आपके पर्सन ने और आपके प्यार को समझा है, आपकी कदर की है। आ, अभी देखो आपके पर्सन कहते हैं ना कि मतलब रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पर tarot card के अकॉर्डिंग आपके पर्सन आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलतियाँ हुई हैं, उन गलतियों के लिए मुझे माफ़ कर दो, मैं तंग आ चुका हूँ इस थर्ड पर्सन से, इसकी बातों से, अब मुझे इस रिश्ते को संभालना, अपने रिश्ते को संभालना चाहते हैं। तो डियर गाइस बहुत ही ज़्यादा जो एनर्जीज़ है आज की, लविंग केयरिंग तो मैं क्या ही बोलूँ, इमोशनल बहुत है, बहुत इमोशनल है आपके पर्सन। क्या है ना कि आपके पर्सन की एक चीज़ मुझे यहाँ पर सबसे ज़्यादा समझ में आई है, वो है गिल्ट। उनको इस चीज़ का पछतावा है कि इतने दिन उन्होंने अपने रिश्ते को दिए और उसके बाद इतना कुछ होने के बाद उन्होंने सडन ख़राब कर लिया। अब आज वो भी अकेले हो गए हैं पूरी तरीके से, उन्हें समझने वाला कोई नहीं है क्योंकि आप ही थे, ठीक है। अब अब वो आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, कहते ना कि अपने अपने ही प्यार के लिए, अपने ही प्यार के लिए हाथ जोड़ना, अपने प्यार को एक्सेप्ट करना, अपने ही प्यार के लिए रिक्वेस्ट करना कि प्लीज़ वापस आ जाओ या मेरे से गलती हुई मुझे माफ़ कर दो, लाइक that. ये चीज़ यहाँ दिख रही है। सो, कितना रेजोनेट कर रही है आज की tarot card reading बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। और पर्सनली अगर आपको मेरे से tarot card reading लेनी है, बात करनी है तो आप कर सकते हैं, नंबर वीडियो पर है, वहाँ से लेकर आप मैसेजेस कर सकते हैं। And take care, bye bye.